जय हिंद, वंदे मातरम। आज हम पढ़ेंगे Past Indefinite Tense के बारे में। Past Indefinite Tense के बाद कंप्लीट करेंगे past continuous tense, past perfect tense and past perfect continuous tense. तो आज हम past tense के चारों भाग को कंप्लीट करेंगे। आइए शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले देखेंगे इसकी पहचान कि Past Indefinite Tense क्या होता है, इसकी पहचान क्या होती है, क्या हेल्पिंग वर्ब होती है और इसमें मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म का यूज करते हैं, इसके एग्जाम्पल्स कैसे बनेंगे, कैसे प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम एग्जाम्पल में क्या, एग्जाम में सॉरी एग्जाम में कैसे सेंटेंस आते हैं वो सब देखते हैं। तो पास्ट, पास्ट मतलब होता है भूत, इंडेफिनिट मतलब अनिश्चित और टेंस मतलब काल। तो Past Indefinite Tense को हिंदी में बोलेंगे अनिश्चित भूतकाल। पास्ट, Past Indefinite Tense को हिंदी में बोलते हैं अनिश्चित भूतकाल। पास्ट मतलब होता है भूत, इंडेफिनिट मतलब अनिश्चित और टेंस मतलब काल। Past Indefinite Tense का मतलब होता है अनिश्चित भूतकाल। आइडेंटिफिकेशन, पहचान देखेंगे कि जिस वाक्य के अंत में, जिस वाक्य के अंत में ताथा, ताथा, तीथी, तेथे या अ, ई, ए, अब इनकी मात्रा भी आ सकती है, इनकी मात्रा ही आएंगे अधिकतर, अधिकतर वाक्यों में इनकी मात्रा आएंगी, कैसे आएंगी वो भी बताता हूं, और या आता है। तो ये Past Indefinite Tense की पहचान है कि जिस वाक्य के अंत में ताथा, तीथी, तेथे, य, अ, ई, ए, व या आता है, उसे Past Indefinite Tense में लेते हैं। अब एग्जाम्पल कैसे आते हैं, जैसे मैं स्कूल जाता था, वहां स्कूल जाता था, वहां स्कूल जाती थी, वे स्कूल जाते थे, वहां स्कूल जाती थी, बाकी सेंटेंस सेम। या वहां स्कूल गया, वहां स्कूल गया, आए या, या वहां स्कूल गई, वे स्कूल गए। अब यहां पे मात्रा है सिर्फ, बाकी का सेंटेंस क्या है, सेम है। देखो अब इसमें हमारा क्या आया, ताथा, ताथा, तीथी, तेथे, या, ई, ए। अब कहीं कहीं पर आ की मात्रा भी आती है, बड़ा की, जैसे वहां इंग्लिश बोला, वहां इंग्लिश बोला, तो ये तो बोलना हो गया, ये पहचान हो गई आ, बड़ा की मात्रा। तो ये पहचान है कि अगर किसी वाक्य के अंत में ता था, ती थी, ते थे, या, ई, ए, अ आता है तो उसे हम Past Indefinite Tense में लेते हैं। ये तो पहचान हो गई। अब हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करेंगे, तो helping verb Past Indefinite Tense में हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज करते हैं did helping verb का, did. Main verb मुख्य क्रिया, वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो मेन वर्ब के रूप में यूज करेंगे वर्ब की सेकंड फॉर्म। जैसे वर्ब की फॉर्म होती है, जैसे एक मान लेते हैं do, D O do, do मतलब होता है करना, तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसका सेकंड फॉर्म होता है डिड, ये भी मुख्य क्रिया है, यहां पे हेल्पिंग वर्ब है, डिफरेंस है। थर्ड फॉर्म होती है डन, एक फॉर्म होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, एक फॉर्म होती है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो ये पांच प्रकार के वर्ब के फॉर्म होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। ये बस इसका भी एक वीडियो आपके लिए पास जल्दी ही पहुंच जाएगा, आप देख सकते हैं। जल्दी हम इसके ऊपर में वर्ब के टाइप्स ऑफ फॉर्म के बारे में इसकी अंडरस्टैंडिंग कि जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो उसकी पहचान क्या होगी, सेकंड फॉर्म में क्या होगी, थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में क्या होगी, कैसे पहचानेंगे और उसका अर्थ क्या बनेगा वो भी सम, आपको समझाएंगे। अभी आते हैं हम Past Indefinite Tense पे। तो Past Indefinite Tense में ये हमारी पहचान हो गई कि सेंटेंस को कैसे पहचानेंगे। अब इसके कुछ एग्जांपल्स बनाते हैं। तो देखो छह प्रकार के सेंटेंसेस के बनते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ जो सेंटेंस होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं, positive, negative, interrogative, interrogative, negative, inter और डब्ल्यू डब्ल्यू नेगेटिव। हाँ एक बार और बोलूं, सकारात्मक वाक्य, नकारात्मक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य, डब्ल्यू एच वाक्य और डब्ल्यू एच नकारात्मक वाक्य। लाइट चली गई यार, चलो हम थोड़ी देर वापस से कंटिन्यू करेंगे थोड़ी देर बाद, क्योंकि लाइट आ जाएगी उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए थोड़ा रोक लेते हैं। दिख रहा है? दिख तो रहा है शानदार यार, कंटिन्यू कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। चलो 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 करते हैं। चलिए एक एग्जांपल बनाते हैं। जैसे एग्जांपल बनाते हैं, मैं स्कूल गया। अब मैं स्कूल गया तो मैं को बोलेंगे आई। अब गया, जाने की वर्ब होती है गो, जाने की वर्ब होती है गो, सेकेंड फॉर्म होती है वेंट, थर्ड फॉर्म होती है गॉन। अभी हमें सेकेंड फॉर्म से काम लेना है, तो मैं, मैं के लिए आ गया आई, जाने की वर्ब होती है वेंट, I went. और आपको बताया कि जाना और आना मतलब कम, दोनों में हम टू लगाते हैं, तो I went to कहां, स्कूल, स्कूल बोल दो, मैं स्कूल गया, I went to school.
आप बाजार गए, आप यू जाने की वही वर्ब, वेंट टू कहां पर इस बार मार्केट। आपने दो सेंटेंस बनाए, क्यों बनाए? सबसे अच्छी बात इसमें यह है इस Past Indefinite Tense की कि इसमें चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो, दोनों केस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सॉरी दोनों केस में हेल्पिंग वर्ब सेम रहेगी डिड और वर्ब का सेकेंड फॉर्म। लेकिन हमने जब प्रेजेंट Indefinite Tense पढ़ा था उसमें देखा था कि मेन वर्ब के स्थान पे वर्ब की first form plus S E S I S का यूज करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, और वहीं पर प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहां पे तो सिंपल है, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो। और हमने आपको बताएं, हमने पढ़े थे सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट। आपको बताया क्या होता है सिंगुलर सब्जेक्ट, तो सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं he, she, it, this and any singular name, single नाम। प्लूरल सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, तो I, we, you, they and any plural name. तो ये हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं। अब एक और सेंटेंस बनाते हैं, राम ने अंग्रेजी बोली। राम ने अंग्रेजी बोली, फुल स्टॉप। तो राम बोलने की वर्ब होती है स्पीक, सेकेंड फॉर्म हो जाएगा स्पोक, थर्ड फॉर्म हो जाएगा स्पोकन। राम ने अंग्रेजी बोली, राम स्पीक स्पोक स्पोकन हो गया। तो राम ने अंग्रेजी बोली, राम सेकेंड फॉर्म वर्ब का राम स्पोक English. राम ने अंग्रेजी बोली, राम स्पोक English. अब इसी के सेंटेंस बनाएंगे, उन्होंने उन्होंने खाना खाया। उन्होंने, उन्होंने के बोलेंगे दे। खाने की वर्ब होती है ईट, इसका सेकेंड फॉर्म होता है एट, थर्ड फॉर्म होता है ईटेन। तो उन्होंने खाना खाया, दे सेकेंड फॉर्म, हमारा हर जगह सेकेंड फॉर्म से वास्ता है अभी, क्योंकि हम Past Indefinite Tense की बात करते हैं। उन्होंने खाना खाया, दे एट खाना, खाने के वो होते हैं एट, पर जो खाना जो होता है भोजन उसे बोलते हैं फूड। तो उन्होंने खाना खाया, दे एट फूड। आइए कुछ इसके एग्जांपल्स बनाते हैं छह प्रकार के।
चलिए कुछ एग्जांपल्स बनाते हैं कि आप, आपने हिंदी, आपने हिंदी बोली, इसको बोल, बोलने की हो गई है, एक काम करते पढ़ने की कर। आपने हिंदी पढ़ी, आपने हिंदी पढ़ी, ये पॉजिटिव सेंटेंस हो गया। आपने हिंदी पढ़ी तो आपने को बोलेंगे यू। पढ़ने की वर्ब होती है पढ़ना। जब किसी बुक को पढ़ेंगे तो उसके लिए यूज करते हैं रीड। फर्स्ट फॉर्म भी रीड होता है, सेकेंड फॉर्म भी रीड होता है और थर्ड फॉर्म भी रीड होता है। हमें इस सेकेंड फॉर्म से वास्ता है। तो आपने हिंदी पढ़ी, you verb आएगा रीड, पढ़ने की verb read, you read Hindi, ये तो पॉजिटिव सेंटेंस हो गया। अब इसी का नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे। नेगेटिव बनाएंगे कि आपने हिंदी नहीं पढ़ी, आपने हिंदी नहीं पढ़ी, इसका नेगेटिव तो आपको बोलते हैं यू। अब इसके बाद हमारा नेगेटिव, नेगेटिव स्ट्रक्चर में बताया था हमने subject plus not, sorry subject plus helping verb plus not plus main verb plus object. अब यहां पे हमने देखा आपने हिंदी नहीं पढ़ी, अब इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी, तो इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या है Past Indefinite Tense की, डिड, तो you did, फिर आएगा नॉट, आपने हिंदी नहीं पढ़ी, you did not read Hindi. Interrogative sentence देखेंगे, क्या आपने हिंदी, क्या आपने हिंदी पढ़ी, क्वेश्चन मार्क, लाइट आ गई। क्या आपने हिंदी पढ़ी, क्वेश्चन मार्क। तो सबसे पहले लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है helping verb plus subject plus main verb plus object. मैं कहां से देख के बोल रहा हूं, बस याद कर लिया तो हो गया। सबसे पहले लिखेंगे helping verb, did, did you read Hindi, question mark. क्या आपने हिंदी पढ़ी, did you read Hindi. इसका इंट्रोगेटिव बनाएंगे, इंट्रोगेटिव नेगेटिव, क्या क्या आपने, क्या आपने हिंदी नहीं पढ़ी? क्या आपने हिंदी नहीं पढ़ी? तो सबसे पहले लिखेंगे helping verb did, subject you, फिर not, did you not read Hindi. तो ये तो हमारे हो गया पॉजिटिव सेंटेंस। आप, आपने हिंदी पढ़ी, आपने हिंदी पढ़ी, you read Hindi. आपने हिंदी नहीं पढ़ी, you did not read Hindi, ये नेगेटिव सेंटेंस। जब पॉजिटिव सेंटेंस होता है तो इसमें चार चीजें होती है, subject plus helping verb plus not, sorry, positive sentence में होता है subject plus helping verb plus main verb plus object. अब आप बोलेंगे कि सर इसमें हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं, तो प्रेजेंट Indefinite Tense और प्रेजेंट मक्खी, प्रेजेंट Indefinite Tense और Past Indefinite Tense के पॉजिटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर में कभी भी हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है। Present indefinite, present indefinite tense और Past Indefinite Tense के पॉजिटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर में हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करते, लेकिन उसमें मेन वर्ब का, जैसे अगर बात करेंगे प्रेजेंट Indefinite Tense की तो उसमें मेन वर्ब की first form plus S E S I S का यूज करेंगे और इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का। लेकिन जैसे नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो इसमें हेल्पिंग वर्ब आएगा और जो सेकेंड फॉर्म वर्ब का था वो फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा। पॉजिटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है आपने हिंदी पढ़ी, you read Hindi. Negative sentence structure बनाएंगे आपने हिंदी नहीं पढ़ी, यू, फिर आएगा हेल्पिंग वर्ब, you हमारा सब्जेक्ट हो गया, तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर नॉट, फिर मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। अब नेगेटिव सेंटेंस में हमने जैसे हेल्पिंग वर्ब लगाया तो जो सेकेंड फॉर्म थी वो फर्स्ट फॉर्म हो गई। बट सर तो इसमें पहले भी रीड थी, अभी भी रीड है। भाई साहब तो रीड की फर्स्ट फॉर्म भी, जो रीड है फर्स्ट फॉर्म भी रीड, सेकेंड फॉर्म भी रीड और थर्ड फॉर्म भी रीड। वर्ब के तीनों फॉर्म रीड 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 होते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्या आपने हिंदी पढ़ी, तो क्या आपने हिंदी पढ़ी, प्रश्नवाचक वाक्य पहचान लिया, क्वेश्चन मार्क है, इंटेरोगेशन मार्क है। तो सबसे पहले लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट एंड लास्ट में क्वेश्चन मार्क। तो क्या आपने हिंदी पढ़ी, did you read Hindi. उसके बाद इंट्रोगेटिव नेगेटिव, क्या आपने हिंदी नहीं पढ़ी, तो इसमें कुछ नहीं है, नॉट है कि क्या आपने हिंदी नहीं पढ़ी, तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर not, then verb की first form and object, question mark लगाना है। तो क्या आपने हिंदी नहीं पढ़ी, did you not read Hindi. अब इसका बनाएंगे डब्ल्यू एच सेंटेंस।
डब्ल्यू एच सेंटेंस, आपने कब हिंदी पढ़ी? आपने कब हिंदी पढ़ी, ये हमारा हो गया डब्ल्यू एच सेंटेंस। अच्छा, डब्ल्यू एच सेंटेंस क्यों बोलते हैं सर? क्योंकि ये कब है। अब हम कब बोलें, कहां, कैसे, क्यों, कैसे, तो कब ये हो जाएगा वेन, कहां वेयर, कैसे हाउ, क्यों या क्यों तो वाई। इन्हें डब्ल्यू एच सेंटेंस क्यों बोलते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड क्यों बोलते हैं? इन्हें डब्ल्यू एच सेंटेंस इसलिए बोलते हैं क्योंकि इन सेंटेंसों की शुरुआत डब्ल्यू एच वर्ड से होती है। आइए सेंटेंस बनाते हैं। और इन्हें डब्ल्यू एच वर्ड क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन वर्डों की शुरुआत डब्ल्यू एच वर्ड से होती है। तो आपने कब हिंदी पढ़ी, तो सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड when, फिर helping verb when did you read Hindi, when did you read Hindi, when did you read Hindi. अगला सेंटेंस देखेंगे, डब्ल्यू एच नेगेटिव सेंटेंस, आपने कब हिंदी नहीं पढ़ी, आपने कब हिंदी नहीं पढ़ी, आपने कब हिंदी नहीं पढ़ी। देखो डब्ल्यू एच भी है, नेगेटिव भी है, डब्ल्यू एच भी है, नेगेटिव भी है। तो आपने कब हिंदी नहीं पढ़ी, तो when did you not read Hindi. तो ये सेंटेंस हमारे छह प्रकार के, एक ही सेंटेंस को ऐसे छह प्रकार बना सकते हैं। नोट डाउन कर लीजिए इन्हें जल्दी से। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में हम एग्जाम में जो क्वेश्चंस, जो एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, अक्सर आते हैं, उन्हीं को डिस्कस करेंगे। चलिए, अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।